हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल पर। लेकर आया हूं फिर से एक नया व्लॉग आप सभी के लिए इस चैनल पर। दोस्तों आज के इस व्लॉग में हम बात करने जा रहे हैं जो अभी की सिचुएशन है एयरपोर्ट पर। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Terminal 1 क्लोज होने के बाद सारी फ्लाइटें Terminal 2 और Terminal 3 से ऑपरेट हो रही हैं। और मैंने ये भी बताया था Terminal 1 से सिर्फ दो एयरलाइन ऑपरेट करती थी, स्पाइस जेट एयरलाइन और इंडिगो एयरलाइन। तो स्पाइस जेट की सभी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइटें अब Terminal 3 से ऑपरेट हो रही है। तो अगर आपने स्पाइस जेट की कोई भी बुकिंग बनाई है डोमेस्टिक या इंटरनेशनल, तो आपको सीधा Terminal 3 एयरपोर्ट आना है। और अगर आपकी Terminal 1 से इंडिगो की कोई फ़्लाइट थी तो आपकी फ़्लाइट अब Terminal 2 और Terminal 3 से जा रही है। एयरपोर्ट आने से पहले आप एयरलाइन के कॉल सेंटर पर बात करके अपना टर्मिनल ज़रूर जान लें। और दोस्तों मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ अभी की जो सिचुएशन है, लोगों को जो परेशानी आ रही है Terminal 2 और Terminal 3 के अंदर, उसके बारे में आज मैं बात करूंगा इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कोई भी आपको प्रॉब्लम आए हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो Terminal 1 से फ़्लाइट ऑपरेट होती थी वो सारी फ़्लाइटें Terminal 2 और Terminal 3 पर आ गई हैं, जिससे कि Terminal 2 पे 40 से 45 फ़्लाइट अब एक्स्ट्रा जा रही है और Terminal 3 पर भी 40 से 45 फ़्लाइटें अब एक्स्ट्रा जा रही हैं। जिसका मतलब है कि अगर 45 फ़्लाइटों के आप 100 या 150 पैसेंजर भी मानकर चलें तो कम से कम 6 से 7 हज़ार पैसेंजर एक्स्ट्रा लोड हो चुका है दोनों एयरपोर्ट पर। और जिसकी वजह से अगर आप एयरपोर्ट पर पहले डोमेस्टिक फ़्लाइट के लिए 2 घंटे पहले आते थे तो कम से कम अब आप कम से कम 3 घंटे पहले आप एयरपोर्ट पर आ जाइए। और वो पैसेंजर ख़ास तौर से ध्यान रखिए जो भी फैमिली, ग्रुप, सीनियर सिटीजन या किसी भी पेशेंट के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, ताकि उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि अभी टर्मिनल के अंदर जाने के लिए Terminal 2 या Terminal 3 में आपको टाइम लगने वाला है, आपको रश मिलने वाला है एयरपोर्ट पर, क्योंकि 7 से 8 हज़ार पैसेंजर एक्स्ट्रा हो चुके हैं दोनों एयरपोर्ट पर। और जब आप एक बार एंट्री कर लेंगे एयरपोर्ट के अंदर किसी भी गेट से, फिर उसके बाद चेक इन काउंटर पर भी आपको रश मिलने वाला है, उसके बाद आपको सिक्योरिटी के अंदर भी रश मिलने वाला है। अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जहाँ पर आपको सिक्योरिटी में सिर्फ 0 से 5 मिनट लगते थे सिक्योरिटी क्लियर करने में, वहाँ पर अब सिक्योरिटी करने में 25 से 30 मिनट का टाइम लग रहा है। तो दोस्तों अभी जो भी लोग ट्रैवल कर रहे हैं Terminal 2 या Terminal 3 से, तो थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम आप लेकर आइए ताकि टाइम रहते हुए आप अपने सारा चेक इन सिक्योरिटी करा के अपनी फ़्लाइट टाइमली पकड़ पाएँ। तो मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो 6 से 7 हज़ार पैसेंजर का एक्स्ट्रा लोड हुआ है उसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्योरिटी का वेटिंग टाइम भी बढ़ के 15 से 20 मिनट और 25 मिनट तक हो जाता है। यहाँ पर पहले टाइम लगता था 0 से 5 मिनट और अब 20 से 25 मिनट सिक्योरिटी में ही लग जाते हैं। तो अगर आप लास्ट मोमेंट पर आए हैं और किसी तरीके से आपने बोर्डिंग पास भी बना लिया है, लगेज चेक इन करा दिया है, तो आपको सिक्योरिटी में ही इतना टाइम लग जाएगा और आपका हो सकता है कि आप अपनी फ़्लाइट मिस कर जाएँ।
और आपके टाइम का और पैसे का दोनों का लॉस हो जाए। और जो बच्चे एग्ज़ाम या किसी इम्पोर्टेंट मीटिंग या इंटरव्यू या किसी भी इम्पोर्टेंट काम के लिए जो भी पैसेंजर ट्रैवल कर रहे हैं, वो लोग ख़ास तौर से इस चीज़ का ध्यान दें, टाइम से पहले आ जाएं ताकि आपका अगर टर्मिनल भी चेंज हुआ है तो आपका टर्मिनल पे आप टाइम से पहुंच जाएं, क्योंकि Terminal 2 और Terminal 3 एयरपोर्ट जो है बिल्कुल आमने सामने है, बट आपको वॉक करके जाने में भी एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल में 15 से 20 मिनट लग सकते हैं। तो अगर आप टाइम से आ जाएंगे तो सारा काम आपका टाइम से हो जाएगा और आप इजीली अपना फ़्लाइट पकड़ पाएंगे। तो मेन की है आपका, अगर जो भी कुछ हैसल हो रहा है, अगर आप टाइम से पहले एयरपोर्ट पहुंच जाएंगे तो आपका टाइम रहते हुए सारा काम हो जाएगा, फ्लाइट भी आराम से पकड़ पाएंगे। तो आप अब थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लेकर आए Terminal 2 या Terminal 3 पर। Terminal 1 दोस्तों अभी तक क्लोज है, वहाँ पर अगर आपकी फ़्लाइट थी तो आप बिल्कुल ना जाएं। और अभी तक जो मुझे सोर्स के हिसाब से पता चला है कम से कम 5 टू 6 मंथ अभी लग जाएंगे उस एयरपोर्ट को वापस से ओपन होने में और सिचुएशन नॉर्मल होने में, ताकि ये सभी फ़्लाइटें फिर से Terminal 1 पर जा पाएँ। दोस्तों फिर से एक बात आपको रिपीट करना चाहूँगा, जो भी लोग इंडिगो से फ्लाई कर रहे हैं हाल फिलहाल में, वो लोग एयरपोर्ट आने से पहले आपका टर्मिनल ज़रूर जान लें। स्पाइस जेट की सभी फ़्लाइटें Terminal 3 से जा रही हैं, बट इंडिगो की जो डोमेस्टिक फ़्लाइट है Terminal 2 और Terminal 3 पर आ गई हैं, जो Terminal 1 से ऑपरेट होती थी। तो एयरपोर्ट आने से पहले अपना टर्मिनल ज़रूर जान लें ताकि आप पहुँचे अपने सही एयरपोर्ट पर। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं इस चैनल पर हम आपके लिए।